आईए दोस्तो आपको लेके चलते हैं S.L.P.S. Wellness के Manufacturing World जो की भारत के राज्ये राइस्थान की राजधानी गुलाबी नगर जैपुर में श्ती थे दोस्तो S.L.P.S. Wellness की दोनों Production Unit, Food Supplement Unit और Ayurvedic Unit दोनों जैपुर में श्ती थे दोस्तो किसी भी प्रोड़क्ट को बनाने के लिए RoHubs की आवश्यक्ता पड़ती है इसके लिए S.L.P.S. Wellness का कई हचार स्पेर फिट में पहला हुआ RoMetal Warehouse है जिस RoMetal Warehouse में हिंदुस्तान से और पूरी दुनिया से भी जहां से Original Hubs, Organic Hubs आती हैं वो Hubs यहां पर आकर Collect होती हैं उसके बाद ये दोनों Production Unit को Distribute होती है दोस्तों S.L.P.S. Wellness जादा तर Wild Collection Hubs यूज करती है जो की राज्यो सरकारों के माद्यम से उनके जंगलात से परचेश की जाती हैं कसमिरी केशर यह Original कसमिरी केशर जिन प्रोड़क्टों में यूज होती है उनमें डाली जाती है बेरीज यह रो बेरीज है कीवी यह भी रो कीवी है यह देखे दोस्तों S.L.A.J.E.T. यह सिलाजीत इस पत्थर औरिजिनल पत्थर के माद्यम से हम इस सुथ सिलाजीत का प्रोसेस करते हैं उसके बाद यह देखे आलमंड्स इसका पॉडर बनाके हम लोग ने इसको स्टोरेज किया है और चिन भी प्रोड़क्स में आलमंड्स पॉडर की ज़रुत होती है उसमें इस प्रोड़क्ट हम डालते हैं दोस्तों आप यहां देख रहे हैं यहां से और रो मेटेरियल हमारी दोनों प्रोड़क्शन उनिट में जा रहा है प्लस यहाँ पर पैकेजिंग मेटेरिल भी है जो भी प्रोड़क्ट के डिमांड के अनुसार हमारी दोनों प्रोड़क्शन यूनित में जाना है दोस्तों अब मैं आपको लेके चलता हूँ हमारी तहली प्रोड़क्शन यूनित SLPS आयरवेदा इसलिपेस आयरवेदा में यह अमारे साटिफिकेशन है आयसो जी एमपी अलाल पोसर एक्चेसी सीपी और भी बहुत सारे साटिफिकेशन हमारे पास है दोस्तों किसी भी प्रोड़क्ट की गुनवत्ता उसके वाटर टीप्मेंट प्लांट पे डिपेंड करते हैं दोस्तों हमारी एसलिपेस आयरवेदा का वाटर टीप्मेंट प्लांट वर्ल्ड क्लास है यह हमारा फर्स स्टेज आरो, सेकंड स्टेज आरो उसके बाद यहां पर EDI सिस्टम लगाए हुआ है जिसके माध्यम से हमें Deionized Water मिलता है और वो हमारे प्रोडेक्ट में यूज करके हमारे प्रोडेक्ट की गुनवता को बढ़ाता है और उसमें कंटेमिनेशन का कोई चांस नहीं होता दोस्तो तक्रीबन कंपनियां DM Water यूज करती है जिसकी वज़े से प्रोडेक्ट में कंटेमिनेशन का चांसे होते हैं आएए दोस्तो अब मैं आपको लेके चलता हूँ रो हप्स प्रोसेसिंग उनिट में दोस्तो आप यहां पर देख रहे हैं यह अलोवीरा का प्रोसेस हो रहा है यह अलोवीरा और गैनिक होता है और यह कोंटेक्ट फार्मिंग से असलीपेश आरवेदा में आता है दोस्तों इसके आने के बाद इसकी washing होती है फिर cutting होती है फिर sizing होती है ये aloe vera चार stage में wash होता है उसके बाद इसकी pulping होती है और product के अनुसार ये aloe vera उन product में डाला जाता है आईयो दोस्तों अब मैं आपको लेके चलता हूँ हमारे quality control department में दोस्तों हमारा quality control department तीन भागों में बटा हुआ है wet lab section, microbiology section and R&D section दोस्तों हमारी company में R&D section में बहुत योगय scientist और सालों का जिने experience है वो काम करते हैं कई की महिनों हम एक एक product पे research करते हैं उसके बाद वो product जब final हो जाता है उसके results आ जाते हैं उसकी proper R&D हो जाती है उसके बाद हम उसको market में launch करते हैं दोस्तों quality control department आपके जितना भी raw hubs आती हैं उनका test करता है, packing material का test करता है और even philis goods का भी test करता है आईए दोस्तों हमें आपको लेके चलता हूँ quality assurance department पे दोस्तों हमारा quality assurance department product की quality को assure करता है और company के सभी documentation को भी assure करता है दोस्तों यह जो आप tanks देख रहे हैं यह जितने भी हमारे tank है इनमें हमारी raw hubs का process होता है दोस्तों हमारी खोच सी raw hubs ऐसी होती है जिने में boil करना होता है फिर पूरी रात हम उनको भीगो कर रखते हैं और उसके अगले दिन हम उनके active ingredients का use अपने product में करते हैं और उनके wooden parts को अलग कर देते हैं दोस्तों अब मैं आपको कुछ product जो अमारे process हो रहे हैं माले के चलता हूँ वो दिखाता हूँ दोस्तों यह आपका dental dog का process हो रहा है यह आपके immuno dog की raw hubs की processing हो रही है दोस्तों यह आपके cucumber cream की processing हो रही है और यह उपर जो आप देख रहे हैं कड़ाई में यह जो पल्टा हिला रहा है वो आपकी सिलाजीत को उस स्टोन से शुद्ध सिलाजीत बना रहा है दोस्तों यह आपकी automatic filling line है जिसमें आपके viral dog की filling हो रही है इसके बाद इसकी labeling होगी packaging होगी उसके बाद यह finish store में चला जाएगी यह आप देख सकते हैं हमारा hero product immunodog जिसकी यह आपर filling हो रही है उसके बाद हमारा super product dental dog जिसकी यह आपर filling हो रही है यह हमारा hair oil और pain oil का packing section है जिसमें hair oil और pain oil की packing हो रही है हमारी sleepless आयरविदा production unit में 7 production section है जिनमें liquid section, appointment section, oil section, outlayer section, powder section, capsule section और tablet section इत्यादी है इन सभी sectionों से product manufacture होने के बाद हमारे finished good warehouse में जाता है और वहाँ से भारत के कोने कोने में dispatch होते है आईए दोस्तों मैं अब आपको लेके चलता हूँ हमारे food products की manufacturing unit में हमारे food products की manufacturing unit में 4 section है liquid section, powder section, capsule section, tablet section दोस्तों सबसे पहले हम चलते हैं हमारे powder section में जहाँ पर हमारे swim dog, muscle dog, mars dog और fit dog product की processing होती है दोस्तों यह आप देख रहे हैं यहाँ पर grinding हो रही है, shifting हो रही है उसके बाद metal detecting होती है कि किसी product में कोई metal का content ना चला जाए उसके बाद final filling होती है आईए अब चलते हैं हमारे tablet section में जहाँ पर इस automatic machine के मार्जम से हमारे सभी tablet का manufacturing की जाती है आईए अब हम चलते हैं हमारे liquid section में यह हमारा liquid section में जितने भी हमारे food products के liquid product है उन सब की manufacturing यहाँ पर की जाती है आईए दोस्तों अब हम चलते हैं हमारे capsule section में जिनमें हमारे सभी food products के capsules की manufacturing और processing होती है हमारे सभी capsules wedge होते हैं हमारी company कोई भी non wedge capsule का use नहीं करती दोस्तों हमारे food के जितने भी product हैं उनमें चाहे herbs हो चाहे ingredients हो वो सब original यूज़ किये जाते हैं चाहे काजू हो चाहे बादाम हो केसर हो, berries हो, कीवी हो सभी product हम original यूज़ करते हैं दोस्तों हमारा जो spariluna product है वो pure organic है हम उसका self cultivation कराते हैं और जो हमारा moringa product है वो भी pure organic है उसका भी हम self cultivation कराते हैं दोस्तों हमारा ये जो sea buckthron product है इसका raw fruit लद्दाक से आता है उसके बाद इसकी processing हमारी manufacturing में होती है दोस्तों हमारी जितनी भी राहप से उसमें ज्यादा तर organic होती है और हमारे ingredients pure होते हैं इसकी वज़े से हमारे product की गुणवता बरकरार रहती है और लोगों को हमारे food product से अच्छे result मिलते हैं हमारे दोनों manufacturing unit S.L.P.S. wellness आयरवेदा और S.L.P.S. wellness food production manufacturing unit में products finish होने के बाद जैपूर इस्तित हजारो स्क्वेर फिट में फैले हुए हमारे warehouse में पहुँच जाते हैं और warehouse से हिंदुस्तान के कोने कोने में ये product dispatch किये जाते हैं आईए अब हम चलते हैं हमारी नई बन रही S.L.P.S. wellness आयरवेदा manufacturing unit में ये factory हमारी 100% automation system में होगी सभी advanced technology से less होगी इसकी production capacity आज की factory से 10 गुना जादा होगी इस नई factory में जो lab establish हम कर रहे हैं वो lab world class होगी जिससे हमारे product को export होने में मदद मिलेगी और इस lab की costing costing अगर मैं कहूँ तो कम से कम 10 कुरोड होगी इस नई factory में जो lab establish हो रही है वो world class होगी जिसकी वज़े से S.L.P.S. आयरवेदा के products को export करने में बहुत मदद मिलेगी इस lab की establishment की अगर मैं कीमत की बात करूँ तो तकरीबन 10 कुरोड अबब है और हमारी ये नई manufacture unit तकरीबन 1,00,000 फिट से जादा में फैली हुई है और इसकी completion की मैं बात करूँ तो अपरेल के अंदर ये manufacture unit operation में आ जाएगी ये जो आप जगे देख रहे हैं ये हमारी food production की manufacture unit के लिए है इसकी construction भी शुरू होने वाली है और हम उमीद करते हैं कि एक साल के अंदर अंदर हमारी नई food production manufacture unit बनकर तयार हो जाएगी ये factory भी हमारी तमाम advanced technology से लेस होगी 100% automization system होगा और इसकी production capacity भी आज की capacity तकरीबन 15 गुना होगी और इसमें भी हम world class lab establish करेंगे और ये factory operation में तकरीबन अगले साल नवंबर दिसंबर तक आ जाएगी दोस्तों S.L.P.S. Wellness के production world को रूबरू कराने के बाद अब मैं आपसे आग्या लेना चाहूंगा और परमात्मा से आपके सुष्ट और समर्जीवन की कामना करूंगा धन्यवाद